हेलो दोस्तों, आज है तेईस अप्रैल और तेईस अप्रैल के Current Affairs के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आज हम उनके बारे में डिस्कस करेंगे। इसकी पीडीएफ आपको Telegram channel CT current affair पर मिल जाएगी और ये वीडियो रोज़ाना सुबह छः बजे आ जाती है, तो आप इसको सुबह के टाइम ही देख लिया करें। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। ऊर्जा रूपांतरण सूचकांक यानी E T I, E T I यानी एनर्जी, एनर्जी और टी का मतलब क्या, ट्रांजिशन, एनर्जी ट्रांजिशन, और आई का मतलब इंडेक्स। तो एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में पहले स्थान पर कौन है? तो इसमें पहले स्थान पर है स्वीडन। और ये जो रिपोर्ट है एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स, ये रिपोर्ट 115 देशों के बीच दी गई है और इसमें पहले स्थान पर है स्वीडन। और इसमें भारत का स्थान क्या है? इसमें भारत का स्थान है सतासी। तो इस रिपोर्ट का मतलब क्या है कि किस देश में कितनी ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है और कितनी ऊर्जा उसमें एक रूप से दूसरे रूप में कन्वर्ट की जाती है, यानी एक तरह की एनर्जी को किसी दूसरी तरह की एनर्जी में परिवर्तन किया जाता है। जैसे कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में या जो वायु ऊर्जा होती है उसको विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। जैसे वो होते हैं टरबाइन के ब्लेड और उनकी सहायता से ही वायु ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। तो एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में सबसे पहले नंबर पर कौन है? स्वीडन। और भारत का स्थान इसमें क्या है? भारत का स्थान है इसमें सतासी। प्रियंका मोहिते, प्रियंका मोहिते जो महाराष्ट्र राज्य की हैं, प्रियंका मोहिते जो महाराष्ट्र राज्य की हैं, नेपाल की किस चोटी को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला बन चुकी हैं? तो ये नेपाल की माउंट अन्नपूर्णा, इस पर इन्होंने चढ़ाई की है, जिसकी ऊंचाई कितनी है लगभग? इसकी ऊंचाई आठ हज़ार, आठ हज़ार मीटर है और इस पर इन्होंने चढ़ाई की है। इनका नाम क्या है? प्रियंका मोहिते। और ये जो माउंट अन्नपूर्णा है ये विश्व की दसवीं सबसे ऊंची चोटी है, माउंट अन्नपूर्णा। और जो विश्व की सबसे ऊंची चोटी है वो क्या है? माउंट एवरेस्ट। यह विश्व की सबसे ऊंची चोटी है। और अगर इसकी बात करें, ये जो माउंट अन्नपूर्णा है ये एक पर्वतों का समूह है और इसमें आठ हज़ार मीटर से ऊंची, इसमें आठ हज़ार मीटर से ऊंची एक चोटी है और इसमें सात हज़ार मीटर से ऊंची तेरह चोटियां हैं। तो अगर ये पर्वतों का समूह है तो इसमें आठ हज़ार मीटर से ऊंची तो एक चोटियां है और सात हज़ार मीटर से ऊंची इसमें इस तरह से छोटी-छोटी तेरह चोटियां हैं और छः हज़ार मीटर से ऊंची इसमें सोलह चोटियां हैं।
बतौर कप्तान कौन सा खिलाड़ी एक ही क्रिकेट टीम से 200 मैच खेलने वाला पहला खिलाड़ी बन गया है? तो इनका नाम क्या है? इनका नाम है महेंद्र सिंह धोनी, जो आईपीएल की टीम चेन्नई सुपर किंग्स में खेलते हुए 200 मैच से अधिक मैच खेल चुके हैं और ये ऐसे एकमात्र कप्तान हैं। चलिए आईपीएल के बारे में जान लेते हैं। इस साल आईपीएल का चौदहवां एडिशन हो रहा है, यानी आईपीएल का चौदहवां संस्करण हो रहा है। पिछला संस्करण यानी तेरहवां संस्करण ये यूएई यानी यूनाइटेड अरब अमीरात में हुआ था। और क्योंकि भारत में तो कोरोना की संख्या काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही थी, तो इसी की वजह से तेरहवां जो संस्करण है वो यूएई में हुआ था। यूएई में ही आपको पता होना चाहिए कि जो यूएई में आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का मुख्यालय है और जिसकी स्थापना 1909 में हुई थी। और इसमें अगर आईपीएल की बात करें तो सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए हैं अभी तक? आईपीएल में सबसे ज़्यादा रन विराट कोहली ने बनाए हैं। और जो आईपीएल है इसकी स्थापना किसने की थी? आईपीएल की स्थापना बीसीसीआई ने की थी। बीसीसीआई क्या है? Board of control for cricket in India, यानी जो भारत में क्रिकेट को कंट्रोल करता है उसका जो बोर्ड है बीसीसीआई, उसने आईपीएल की स्थापना की थी। और अगर आईपीएल की बात करें इसमें सर्वाधिक मैच किसने जीते हैं, यानी करंट चैंपियन कौन है इसका, तो इसका करंट चैंपियन है मुंबई इंडियंस और जिसके जो कैप्टन है वो कौन है? रोहित शर्मा। एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2021, तो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2021 ये जो खेल हैं ये समाप्त हो चुके हैं, यानी और इसमें भारत ने चौदह मेडल जीते हैं। कुल मिलाकर के भारत ने इसमें चौदह मेडल जीते हैं, जिनमें से पाँच स्वर्ण पदक हैं, तीन रजत पदक हैं और छः कांस्य पदक हैं। तो भारत का स्थान इसमें कौन सा है? तो भारत का स्थान इसमें तीसरा है। और इसमें पहले स्थान पर कौन है? इसमें पहले स्थान पर है ईरान और कजाकिस्तान, दोनों ही, दोनों ने ही साथ साथ गोल्ड मेडल जीते हैं। और इसमें चौथे स्थान पर है जापान, जिसने तीन गोल्ड मेडल जीते हैं। तो आपको केवल भारत का स्थान याद रखना है। भारत इसमें तीसरे स्थान पर है और भारत ने इसमें पाँच गोल्ड मेडल जीते हैं। ये जो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप है इसका आयोजन कहाँ पर हो रहा है? इसका आयोजन कजाकिस्तान में हो रहा है, कजाकिस्तान के अल्माटी जगह में। और जो भारत ने पांच स्वर्ण पदक जीते हैं वो कौन कौन से खिलाड़ी ने जीते हैं? वो जीते हैं विनेश फोगाट, सरिता मोर, दिव्या काकरान, अंशु मलिक और रवि कुमार दहिया। तो इन पांचों ने मिलकर के स्वर्ण पदक जीते हैं। और जो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप है इनका इनका आयोजन कजाकिस्तान के अल्माटी में हो रहा है और यह इसका चौंतीसवां संस्करण है।
विदाउट बॉर्डर्स द्वारा प्रकाशित विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो ये जो रिपोर्ट है ये किसके द्वारा दी गई है? ये रिपोर्ट रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा दी गई है। और इसमें भारत का स्थान क्या है? इसमें भारत का स्थान है 142। और ये जो प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक है ये ये बताता है कि किस देश की जो प्रेस होती है, जो मीडिया होती है, उसको कितनी स्वतंत्रता है, वह कितनी स्वतंत्रतापूर्वक खबरों को प्रकाशित कर सकता है। तो इसमें भारत का स्थान बहुत ही कम है। भारत इसमें 142वें स्थान पर है, यानी जो भारत की मीडिया है उसको काफ़ी कम स्वतंत्रता है। और इसमें पहले स्थान पर कौन है? इसमें पहले स्थान पर है नॉर्वे। आईसीआरए, तो आईसीआरए ने हाल ही में जीडीपी रेट जारी की है, यानी सकल घरेलू उत्पाद की जो दर है वो जारी की है, तो वो कितनी है? तो आईसीआरए ने फाइनेंशियल ईयर 2022 के लिए जीडीपी दर कितनी है आईसीआरए के द्वारा? तो वो है 10 से साढ़े दस परसेंट। तो ये आईसीआरए के द्वारा जीडीपी रेट का अनुमान लगाया गया है। आईसीआरए की फुल फॉर्म क्या है? इंफॉर्मेशन और credit rating agency of India, यानी ये इंडिया की ही एजेंसी है, इंडिया की ये कंपनी है। तो इसके द्वारा 10 से 10.5 परसेंट जीडीपी का अनुमान लगाया गया है। ये जो 7 से साढ़े बारह परसेंट है, ये ये किसके द्वारा अनुमान लगाया गया है? तो ये अनुमान लगाया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। और साढ़े बारह परसेंट ये जो अनुमान है ये लगाया है I M F I M F यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। और ये जो बारह पॉइंट आठ परसेंट है ये ये अनुमान किसके द्वारा लगाया गया है? ये अनुमान लगाया गया है फिच रेटिंग के द्वारा, Fitch F I T C H Fitch ratings. तो ये भी एक कंपनी है जो सालाना जीडीपी रेट का अनुमान लगाती है। और आईसीआरए के बारे में जान लेते हैं, जिसने जीडीपी रेट 10 से 10.5 परसेंट का अनुमान लगाया है। तो इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? गुड़गांव में। और इसके जो एमडी और सीईओ हैं वो कौन है? Shri N Shivram, Shri N Sivaraman. Jagananna Vidya Deevena योजना किस राज्य से संबंधित है? तो जगनन्ना विद्या दीवेना योजना यह आंध्र प्रदेश से संबंधित है। और ये जो योजना है ये इसका उद्देश्य क्या है? इस योजना का उद्देश्य है छात्रों को छात्रवृत्ति प्रदान करना, यानी जो विद्यार्थी होते हैं उनको स्कॉलरशिप प्रदान करना। और ये जो योजना है चर्चे में क्यों है? क्योंकि इसने हाल ही में अपनी पहली किस्त जारी की है।
आंध्र प्रदेश के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ की राजधानी क्या है? अमरावती। और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं जगन मोहन रेड्डी और यहाँ के राज्यपाल हैं विश्वभूषण हरिचंदन। तो मैप में यहाँ पर यह है आंध्र प्रदेश और यह पाँच राज्यों के साथ अपनी बाउंड्री साझा करता है। यहाँ पर ऊपर की तरफ है ये उड़ीसा और यहाँ पर यह है छत्तीसगढ़, उसके बाद ये तेलंगाना, फिर ये कर्नाटक और फिर यहाँ पर ये तमिलनाडु। भारत के किस राज्य में हाल ही में एक नया कोविड नाइन्टीन वेरिएंट पाया गया है? तो एक नया कोविड नाइन्टीन वेरिएंट पाया गया है और ये किस राज्य में पाया है? तो इसकी जो खोज है वो पश्चिम बंगाल राज्य में मिली है। तो ये क्या है? ये कोविड नाइन्टीन का एक नया वेरिएंट है। कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों की वजह से किस देश के प्रधानमंत्री योशिहिदे, तो ये किस देश के प्रधानमंत्री हैं योशिहिदे सुगा ने अपना भारत का दौरा रद्द कर दिया है। तो योशिहिदे सुगा ये जापान के प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने भारत का अपना दौरा रद्द कर दिया है। हाल ही में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने भी अपना भारत का दौरा रद्द कर दिया था। तो इन्होंने सबसे पहले किया था, उसके बाद योशिहिदे सुगा इन्होंने भी अपना भारत का दौरा रद्द कर दिया है। इटली ने हाल ही में भारत के किस राज्य के कणीधर में अपनी पहली मेगा फूड पार्क परियोजना लॉन्च की है? तो इटली ने भारत में पहला मेगा फूड पार्क लॉन्च किया है। ये जो मेगा फूड पार्क होता है इसका उद्देश्य क्या होता है? इसका उद्देश्य होता है कि जो फूड होते हैं यानी जो फल होते हैं तो किसान जो है फल यहाँ पर बेच पाएंगे। और ये जो मेगा फूड पार्क है ये एक तरह से इंडस्ट्री है और इसमें जो फल होते हैं उनको किसी दूसरे रूप में बदल दिया जाता है। जैसे ये जो फल हैं ये किसी पेय पदार्थ में बदल दिए जाएंगे, यानी कोल्ड ड्रिंक वगैरह या और कोई भी चीज़ होगी, वाइन वगैरह, उसमें ये बदल दिए जाएंगे। तो इसका उद्देश्य मुख्य रूप से क्या है कि इससे किसानों की आय बढ़ेगी। तो ये जो मेगा फूड पार्क है ये किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो यह गुजरात के कणीधर जगह पर लॉन्च किया गया है इटली के द्वारा। तो इटली के बारे में जान लेते हैं। यह एक यूरोप महाद्वीप का देश है और इसकी राजधानी क्या है? रोम। यहाँ की मुद्रा है यूरो और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं एनरिको लेटा और यहाँ के राष्ट्रपति हैं सर्जियो मटारेला। केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज या प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत हेल्थ केयर वर्कर्स यानी जो स्वास्थ्य कर्मी हैं या जो डॉक्टर हैं उनका उनकी जो बीमा योजना है उसको कितने वर्ष के लिए बढ़ा दिया है? तो केंद्र सरकार ने जो डॉक्टर्स हैं उनकी जो बीमा योजना है उसको एक साल के लिए बढ़ा दिया है। ये जो बीमा योजना है ये पिछले साल ही लॉन्च की थी क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से जो डॉक्टर होते हैं उनको बीमा योजना पिछले साल प्रदान किया गया था और इस साल भी कोविड नाइन्टीन अभी ख़त्म नहीं हुआ है तो इसकी जो अवधि है वो एक साल के लिए बढ़ा दी गई है। इदरीस डेबी का अड़सठ वर्ष की आयु में सैन्य मोर्चे में निधन हो गया। तो इदरीस डेबी ये किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो इदरीस डेबी ये चाड के राष्ट्रपति हैं। चाड एक अफ्रीका महाद्वीप का देश है और इनकी हाल ही में मृत्यु हो गई है। इनका नाम काफ़ी प्रमुख है, यानी काफ़ी ज़रूरी है इनका नाम, क्योंकि ये पांच बार, ये जो है पांच बार चाड के राष्ट्रपति चुने जा चुके हैं और अब इनकी मृत्यु हो चुकी है। तो इनके बाद जो चाड के राष्ट्रपति बनेंगे वो कौन है? इन्हीं के लड़के हैं और उनका नाम क्या है? इदरीस डेबी। तो इनके लड़के का भी नाम क्या है? इदरीस डेबी। और बस यहाँ पर हमें क्या लगाना है आगे की तरफ? महामत, महामत, महामत इदरीस डेबी चाड के नए राष्ट्रपति होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। इसकी पीडीएफ आपको Telegram channel CT current affair पर मिल जाएगी। Thanks for watching the video. कल मिलते हैं आपसे।